बहुत हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे किचन में बहुत बहुत स्वागत है। मैं अपने किचन बनाने जा रही हूँ तोरी की चना दाल के साथ सब्जी, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। गांव वगैरह में इस तरह सब्जी बनाई जाती है, बहुत ही मज़ेदार लगती है। आपको मेरी वीडियोस कैसी लगेगी कमेंट ज़रूर कीजिएगा और अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज चलिए अपनी मज़ेदार सी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर आधा किलो तोरी ले ली है और एक कटोरी में चना दाल ले लिया है। अब इसे सोक करके हम रख देंगे। तो कम से कम हमें आधे घंटे के लिए तो चना दाल को सोक कर देना, तो इससे हमारी जो दाल है इस तरह से फूल जाएगी। इससे जल्दी दाल हमारी गल जाती है। मसालों के लिए हमने यहाँ पर एक प्याज, एक टमाटर, दो हरी मिर्च, दो लाल मिर्च और कुछ लहसुन की कलियाँ। और गरम मसालों में थोड़ी सी काली मिर्च, ज़ीरा और फ्लेवर के लिए दो छोटी इलायची का यूज़ किया है। बस इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। मिक्सी के जार में हमें पीस लेना है। ये देखिए हमारा मसाला बनकर तैयार है। बिल्कुल इस तरह से हमें स्मूथ मसाला बनाना है। तो हमारा जो मसाला है वो बनकर तैयार है। चलिए चलते हैं आगे के प्रोसेस में। जो तोरी थी मैंने उसे अच्छे से वॉश करके उसे इस तरह से मोटा मोटा कट कर लिया। बहुत ज़्यादा बारीक ना कट करें, तो इस तरह से मोटा मोटा मैंने कट कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर एक प्रेशर कुकर ले लिया, उसमें सरसों का तेल डाल दिया। सरसों के तेल में सब्जी हमारी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। आप चाहे तो कढ़ाई में बना सकते हैं, लेकिन कढ़ाई में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। और सरसों इस तरह से मैंने एक सूखी लाल मिर्च डालकर डायरेक्ट ही मसाला जो है उसे डाल दिया है। और इस तरह से मसाले को हमें बहुत ही अच्छे से भून लेना है जब तक ये बिल्कुल अच्छे से तेल ना छोड़ दे। अब मैं इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ा सा ये हल्दी पाउडर डाल दे रही हूँ। इन सब चीज़ों को फिर से हम अच्छे से मिक्स कर दें। बहुत ज़्यादा हमें इसमें मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, तो बहुत ही आसान तरीके से। तो इस तरह से हमें इसे ढककर कम से कम दस से मिनट के लिए छोड़ देना। देखिए हमारी जो मसाला है बहुत ही अच्छे से पक चुका है, उसने तेल को छोड़ दिया है। तो इस तरह से अब हम इसमें चना दाल डाल देंगे। इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर दें और दो मिनट के लिए फिर से हम इसे डालकर ढक देंगे। तो इससे दाल जो है अच्छे से मसालों के साथ मिल जाएगी। दाल को हमने पहले से ही सोख करके रखा था तो दाल जल्दी भी गल जाएगी। उसके बाद हमने जो तोरी कट करके रखे थे ना, अब उसे इसमें डाल देंगे। फिर से इसे अच्छे से मिक्स करके एक से दो मिनट के लिए सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। मैं यहाँ पर आधा कप पानी डाल रही हूँ। आपको जितनी ग्रेवी डाल चाहिए उस हिसाब से आप पानी डालिएगा। मैंने नमक टेस्ट किया तो नमक कम था तो मैं फिर से एक चम्मच नमक डाल दे रही हूँ। आप चाहे तो लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से अब इसके बाद मैं यहाँ पर सीटी लगा दे रही हूँ। तो हमें कम से कम एक सीटी लगा के फिर हमें इसे बंद कर देना है। बहुत ज़्यादा सीटी ना, बस एक सीटी लगाएं फिर तुरंत ही बंद कर दें। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा।
ये देखिए, हमारी जो बहुत ही मज़ेदार सी सब्ज़ी बनकर तैयार है। एक सीटी लग चुकी है, इसके बाद ठंडा होने के बाद मैंने प्रेशर कुकर का ढक्कन खोला। ये देखिए, हमारी जो दाल है वो भी बिल्कुल अच्छे से गल चुकी है। अब मैं इसे एक पैन में निकाल लिया है। इसे थोड़ा सा भूनने, क्योंकि मैं इसे रोटी के साथ खा रही हूँ। अगर आप सब्ज़ी के साथ खाएँ तो आप थोड़ी ज़्यादा ग्रेवी लगा सकते हैं। लास्ट में मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता और एक चम्मच देसी घी डाल दिया है। इससे हमारी सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, बिल्कुल ढाबा स्टाइल। तो इस तरह से अच्छे से चला दे, सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही मज़ेदार सी चना दाल की तोरी की सब्ज़ी बनकर तैयार है। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप सभी का मेरी वीडियोस देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching. Bye bye.